इसे ऐसे कहें जैसे आप इसका अर्थ लगाते हैं विश्वास की घोशना मैं विश्वास करता हूँ कि मैं विशेश, असाधरन और अलोकिक हूँ मैं घोशना करता हूँ कि मैं परमेश्वर की विश्वास योग्यत का अनुभव करता हूँ मैं चिंता नहीं करता हूँ, मुझे संदे नहीं है, मैं उस पर अपना भरोसा रखता हूँ, यह जानते हुए कि वह मुझे पराजित नहीं होने देगा मैं हर उस प्रतिग्या को जनम देता हूँ, जिसे ईश्वर ने मेरे रिदय में रखा है और मैं वे सब कुछ हूँ, जिसे ईश्वर ने मुझे बनाया है, यह मेरी घोशना है, दिवे स्वास्त की स्विकारोती मैं अपने प्रयावरन पर शाशन करता हूँ, और बिमारी और रोग पर, अंधेरे की हर दुरबलता पर और मृत्यू पर शाशन करता हूँ क्योंकि ईश्वर का जीवन मुझे में है, मैं डरने या असफल होने से इनकार करता हूँ, क्योंकि मेरी सफलता स्वास्त, सम्रदी, जी और जीत, मसी में निश्चित है, आमेन मेरे पास वही होगा जो मैं कहूंगा येश्यू के नाम में योहन 14-13, मैं मजबूत हूँ, मैं स्वास्त हूँ, मैं धन्य हूँ, मैं धनी हूँ, मैं शक्तिशाली हूँ, मैं अभिशिक्त हूँ, मैं स्वतंतर हूँ, मैं इश्वर का प्रिय हूँ, और मैं इश्वर और मान जमीन पर लगाया गया हूँ मैं अपने प्रभु के दर्बार में ताड के पेड की तरह फलता फूलता हूँ और हर मौसम में प्रचुर मात्रा में फलुत्पन करता हूँ मैं प्रभु में रस और हरे रंग से भरा हुआ हूँ और बोड़ापे में भी मैं ताजा और फलता फूलता रहूंगा मेरा पत्ता मुर्जहाता नहीं है और जो कुछ भी मैं करता हूँ वह येश्यू के नाम में सम्रेद होता है चीजे हमेशा मेरे लिए येश्यू के नाम में काम कर रही है मैं मसी येशु में हर आध्यात्मे का शिर्वात का प्राप्त करता हूँ मैं एक आत्मा हूँ मेरी आत्मा में एक अंतर्मन है मेरी आत्मा और मेरा अंतर्मन एक भौतिक शरीर में रहते है मेरी आत्मा मेरे अंतर्मन को निर्देश देती है मेरा अंतरमन सुनता है प्राप्त करता है और मेरे शरीर को निर्देश देता है और मेरा शरीर पालन करता है येशु के नाम में मैं अपने शरीर से बोलता हूँ इश्वर का अविनाशित जीवन मेरे जीवन में हमेशा स्पष्ट और व्यक्त होता है मैं अपने शरीर के हर विवरण को जीवन बोलता हूँ मैं अपने मनुभाव से बात करता हूँ परिपून बनूँ मसी के मनुभाव की तरह और मैं तुम्हें परमेश्वर के वचन से संड्रे के तोने के आग्या देता हूँ मैं अपने सनायों और नसों से जीवन बोलता हूँ मैं अपने मास पेशियों और सनायों बंदन को ताकत बोलता हूँ मैं अपने दिल से जीवन बोलता हूँ मैं अपने फेफडों और उत्तकों से सामान्य वेंटिलेशन और परफ्यूजन अनुपाद बनाए रखने के लिए बात करता हूँ मैं अपनी किड्नी, लीवर और अगनाशे को पूंता बोलता हूँ मेरे खून की हर कोशिका में जीवन है मेरी हड्डिया, जोड, काटेलेज, संड्रिकित, मजबूत और द्रड है मेरे पूरे उपरी और निचले अंग उतकश रूप से कारे करते हैं मेरी आँखें सपश रूप से और पूरी तरीके से देखती हैं और मेरे कान काम करते हैं बहतरीन मेरी त्वचा एक नवजाच शिशु और इश्वर की सुन्दता की तरह चिकनी और स्वस्त है मेरे बालों के रूम कस गये हैं मैं अपने बालों को इस्तिर रहने की आग्या देता हूँ और जहां वरदी की आवशक्ता होती है मैं अपने रूम में विकात छोड़ता हूँ मेरे दात, मसूडे, जबडे की हड़िया और तंत्री का और रक्त की आपूर्टी सभी स्वस्त मजबूत और परिपून है मेरे सभी हार्मोन और नियूरो केमिकल ट्रांस्मीटर एक दूसरे के साथ पून सामन जस्तिय में है और अपने कार्यों को सामाने रूप से निश्पादित कर रहे हैं मेरा पाचन तंत्र निगले गए सभी खादे प्रदार्टों को पचाने अवशोशित करने और आत्मसाद करने में सक्षम है और चया पच्चे अपशिष्ट उत्पाद नियमित रूप से उत्सरजित होते हैं मैं खाने, टकनीक, मीडिया, शितलता, गपशप, आलस से, अधिक नींद, सुस्ती और बाद्यकारी खरिदारी में सभी प्रकार के वैसनों, शराब, निकोटीन, ड्रग्स, द्युधातुमान, अत्यरिक भोग को कैद करता हूं और मसी के आग्याकारिता में लेता हूं जैसा येशू, वैसा ही मैं इश्वर ने जो कुछ भी बनाया है, वह मेरे लिए जीवन और चंगाई है इसलिए खाद्य प्रदार्तों, धूल, जानवरों, आदी अलर्जी का मुझे पर कोई अधिकार नहीं है इश्वर ने मुझे इन सारी चीजों पर अधिकार दिया है मेरा प्रजनन्तंत्र प्रयाप्त मात्रा में और अच्छी गती शिलता वाले शुकराणों का उत्पादन और जमा कर रहे है मेरा प्रजनन्तंत्र समय पर अंडे की कोशिकाओं का उत्पादन कर रहे है जनम तक भ्रून की रक्षा और पोशन कर रहा है मेरे शरीर का हर अंग हर कोशी का पूर्टा में कारे करता है जिसके लिए इश्वर ने इसे कारे करने के लिए बनाया और मैं अप मेरे शरीर में किसी बेर पिरकार की खराबी और विक्रती को येशु के नाम में मना करता हूँ मेरा संपोन मानव शरीर, रचना विज्ञान, चया पचे और शरीर क्रिया विज्ञान, मसी येशु में परिपून है, महिमा, हालेलुया, आमेन पतर ईश्वर मुझे प्यार करता है, मुझे प्यार करता है, मैं जानता हूँ